स्वागत है आप सभी का my gadget experience में। दोस्तों, जब भी कोई Projector खरीदते हैं तो उम्मीद करते हैं कि सबसे अच्छी क्वालिटी वाली पिक्चर प्रोजेक्ट हो और उसी प्रोजेक्टेड पिक्चर को सही से बेस्ट पॉसिबल क्वालिटी के साथ दिखा पाने के लिए एक बढ़िया Projector Screen की आवश्यकता होती है। मार्केट में सबसे ज़्यादा White कलर के Projector Screen उपलब्ध है, जो एक हज़ार रुपये से एक लाख रुपए तक की प्राइस रेंज में अलग-अलग स्क्रीन मटेरियल क्वालिटी एवं फीचर के साथ उपलब्ध है। इन Projector Screen की कीमत उनके फैब्रिक मटेरियल की क्वालिटी, स्क्रीन की साइज और उनके मैकेनिज्म पर डिपेंड करता है। कम प्राइस में केवल स्क्रीन फैब्रिक मिलता है, जिसे दीवार पर परमानेंटली चिपकाया जाता है। इससे महंगा स्क्रीन मैप टाइप का होता है, जिसमें स्क्रीन के दोनों किनारों पर रूल लगे होते हैं, जिसे ज़रूरत के अनुसार ओपन किया जाता है और रोल कर दिया जाता है। इसके बाद पुल डाउन वाले स्क्रीन आते हैं, जिसमें स्क्रीन को पूरी तरह खींचकर किल में अटकाया जाता है। इसके बाद के महंगे स्क्रीन ऑटो लॉक या InstaLock टाइप के आते हैं, जिसके अंदर स्प्रिंग लगे होते हैं। इस स्क्रीन को हाथ से ही खींचकर बाहर पुल डाउन किया जाता है और हल्का सा खींचकर ही ऑटोमेटिकली रिट्रैक्ट किया जाता है। फिर सबसे महंगे टाइप के Moterized Projector Screen आते हैं, जिसमें मोटर लगे होते हैं और बटन दबाकर या रिमोट कंट्रोलर द्वारा स्क्रीन बाहर निकाला जाता है या रोल किया जाता है। मैंने जो Projector Screen परचेस किया है वह एक ऑटो लॉक या InstaLock टाइप का Inlight ब्रांड का sixteen is to nine aspect ratio वाला 92 इंच साइज का Projector Screen है। इसे मैंने पिछले साल ही जुलाई 2021 में अमेजन से पैंसठ सौ रुपये में खरीदा है। दोस्तों, यह मुझे इस लंबे Projector Screen की ही लंबाई के लंबे बॉक्स में मिला था और इसे दीवार पर माउंट करके अनेक Projector की पिक्चर क्वालिटी टेस्ट किए हैं। इस White कलर के स्क्रीन के लिए A plus plus grade fine grain high gain fabric material का यूज किया गया है, जिसके पीछे वाले भाग में ब्लैक कलर के मटेरियल की कोटिंग की गई है और White स्क्रीन के चारों तरफ ब्लैक स्ट्रिप लगाए गए हैं ताकि इमेज में अच्छी कंट्रास्ट का आभास हो। इसका केस मेटल से बना हुआ है, जिसके कारण यह प्रोडक्ट काफ़ी वजनदार है। इस Projector Screen केस की टोटल लंबाई 219 सेंटीमीटर है। स्क्रीन के दूसरे भाग में भी मेटल की पाइप लगी है, जिसमें एक हैंडल भी है, जिसको पकड़कर स्क्रीन को पुल डाउन किया जाता है या खींचा जाता है। Projector Screen को वॉल माउंट करने के बाद और स्क्रीन को पूरी तरह खींचने के बाद इसकी टोटल हाइट 160 सेंटीमीटर हो जाती है। तो अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इस Projector Screen को सही हाइट पर माउंट कर सकते हैं। यह एक ऑटो लॉक और स्प्रिंग मैकेनिज्म वाला Projector Screen है, इसलिए मैक्सिमम बयानबे इंच स्क्रीन साइज तक जहां भी जिस भी स्क्रीन साइज में स्क्रीन को रोकना चाहें, लॉक करना चाहें, कर सकते हैं। इसे अटकाने के लिए कोई कील लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसे पिछले छः महीने से यूज़ कर रहा हूं और अनेक एलसीडी, डीएलपी Projector की पिक्चर क्वालिटी इसी स्क्रीन से टेस्ट किए हैं। यह स्क्रीन प्रोजेक्टेड इमेज को बहुत अच्छे से दिखा पाता है। स्क्रीन व्हाइट है तो कलर कंट्रास्ट को लगभग वैसे ही अच्छे से दिखाता है जैसा कि प्रोजेक्ट किया गया है। इस Projector Screen से जो भी प्रोजेक्टेड इमेज रिफ्लेक्ट होकर आती है, उसकी ब्राइटनेस थोड़ी कम हो जाती है, क्योंकि पुट्टी लगी हुई सफ़ेद दीवार पर इमेज प्रोजेक्ट किया जाता है तो इस Projector Screen से ज़्यादा ब्राइट इमेज मिलती है। इस Projector Screen के सरफेस को हल्का सा रफ बनाया गया है ताकि इस पर पड़ने वाली प्रोजेक्टेड इमेज अच्छे से फैल जाए। इसके कारण भले ही ब्राइटनेस हल्की सी कम मिले, लेकिन स्क्रीन को कहीं से भी किसी भी एंगल से देखें, एक जैसे यूनिफॉर्म ब्राइटनेस के साथ इमेज दिखाई देता है। White screen में व्यूइंग एंगल वाली दिक्कतें नहीं आती है। यह screen H D, full H D हर प्रकार के इमेज को बहुत अच्छे से क्लैरिटी के साथ दिखाता है। दोस्तों, जब भी व्हाइट कलर वाली Projector Screen यूज करें, यह जरूर ध्यान रखें कि उस पर बाहरी रोशनी कम से कम पड़े, क्योंकि रोशनी होने पर image quality पर फर्क पड़ता है, इमेज की ब्राइटनेस कम दिखती ही है, साथ ही कंट्रास्ट और कलर भी फीके लगने लगते हैं। White screen सबसे अच्छा इमेज तभी दिखा पाएगा जब कमरे में ज़्यादा से ज़्यादा अंधेरा हो। अगर कमरे में फैन चल रहा हो तब हवा के कारण यह स्क्रीन हिलने लगता है, इसलिए कोशिश करें कि Projector Screen को ऐसी दीवार पर माउंट करें ताकि सीलिंग फैन चलने पर कोई डिस्टरबेंस न हो। इन बातों को ध्यान में रखें तो यह Projector Screen बेस्ट रिजल्ट देगा। वैसे स्क्रीन की तरफ से अभी तक कोई दिक्कत नहीं आई है। दिक्कत आई है तो इसकी ऑटो लॉक मैकेनिज्म से। दोस्तों, इस Projector Screen को खरीदने के एक महीने बाद ही इसका ऑटो लॉक और स्प्रिंग सही से काम नहीं कर रहा था। स्क्रीन को पुल डाउन करने पर या स्क्रीन को नीचे खींचने पर बहुत ज़्यादा जोर लगाना पड़ रहा था। इसका स्प्रिंग खराब हो गया था, जिसके कारण यह स्क्रीन रोल या रिट्रैक्ट या वापस केस के अंदर ऑटोमेटिकली नहीं जा रहा था। तब मैंने Inlight कंपनी से कांटेक्ट किया और उन्होंने प्रॉब्लम को समझते हुए उस स्क्रीन के लिए बिना किसी एक्स्ट्रा चार्ज के नए स्प्रिंग और स्पेयर पार्ट भेज दिए। इसके बाद दोस्तों, इसे हम लोगों ने खुद रिपेयर किए, क्योंकि सेलर या कंपनी की तरफ से रिपेयर करने के किसी तरह के इंस्ट्रक्शन या गाइडलाइन नहीं मिले और रिपेयर के बाद भी पूरी तरह से काम नहीं कर रहा। रिपेयर करने के बाद अब आसानी से Projector Screen को नीचे पुल डाउन कर सकते हैं और पूरा स्क्रीन आसानी से ओपन हो जाता है। लेकिन जब स्क्रीन को वापस लपेटना हो तो ऑटोमेटिकली पूरी तरह रिट्रैक्ट नहीं हो पाता और बीच में ही अटक जाता है। इसका स्प्रिंग मैकेनिज्म स्क्रीन को पूरी तरह नहीं खींच पाता, तो हो सकता है ठीक से रिपेयर न हो पाया हो, कोई दूसरा पार्ट खराब हो गया हो, या यह Projector Screen सिस्टम ही खराब हो गया हो, या ये भी हो सकता है कि खराब वाला स्पेयर पार्ट्स भेजे हो। कारण जो भी हो, यह Projector Screen पहले जैसा नहीं बन पाया। तो दोस्तों, ऑटो लॉक या InstaLock वाले Projector में इस तरह की दिक्कतें आ सकती है, तब सिर्फ स्क्रीन ही काम आएगा। तो यह था एक auto lock projector screen use करने का experience जो आपसे शेयर किया है। वैसे दोस्तों, Projector Screen वही खरीदें जो आपकी बजट में आ सकती है। Projector Screen पर बहुत ज़्यादा खर्च करने की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि इस तरह अगर खराब हो जाए तो इतना खर्चा करने का कोई मतलब ही नहीं। यह Projector Screen मेरे लिए वैल्यू फॉर मनी साबित नहीं हुई है। उम्मीद है आपको ऐसी परेशानियों का सामना न करना पड़े, इसलिए डिस्क्रिप्शन पेज में कुछ अच्छे Projector Screen के लिंक दिए हैं, वहां से उनके प्राइस देख सकते हैं और जो भी आपको पसंद आए वह खरीद सकते हैं। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।